Hi friends, welcome back. Python में प्राइवेट वेरिएबल सिर्फ नेमिंग कन्वेंशंस के लिए हैं, हम डायरेक्टली इनको एक्सेस और मॉडिफाई कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर लाइन नंबर सेवन पर E dot underscore name access कर रहा हूँ, यहाँ पर राहुल प्रिंट हो जाएगा और मैं मॉडिफाई भी कर दिया यहाँ पर, ठीक है। तो प्राइवेट वेरिएबल सिर्फ नाम के हैं, ये समझ लो python में। अब हम जाते हैं गेटर और सेटर फंक्शंस को देख, देखते हैं। तो देखो, जैसे मैंने वेरिएबल यहाँ पे प्राइवेट वेरिएबल बनाया हुआ था, इसको मैं डायरेक्टली मॉडिफाई कर रहा था, लेकिन गेटर सेटर की हेल्प से जैसे कि ये मैंने एक सेट फंक्शन बनाया जिससे हम वेरिएबल की वैल्यू को सेट कर सकते हैं, और यहाँ पर ये फंक्शन बनाया हुआ गेट नेम, ठीक है। तो यहाँ पर हमें वेरिएबल की वैल्यू को एक्सेस कर सकता हूँ। तो देखो आप, ये मतलब बहुत नॉर्मल सी चीज़ है, मैं बस इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ। तो ई डॉट गेट नेम करूँगा तो यहाँ पर राहुल प्रिंट हो जाएगा, और अगर मैं इन दोनों को ऑन कमेंट अनकमेंट करूँ और फिर रन करूँ इसको, तो आप देखोगे यहाँ आकाश प्रिंट होके आ रहा है, राइट। ये तो क्योंकि ये मैंने वैल्यू को चेंज कर दिया, ठीक है। अब ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। तो देखो अब, अब आप बोलोगे कि भाई ऐसे करने में और ऐसे करने में क्या डिफरेंस है, है ना। वैल्यू हम यहाँ भी मॉडिफाई कर रहे थे, बस हमने यहाँ पर एक फंक्शन बना के किया और यहाँ पर हम डायरेक्टली मॉडिफाई कर रहे हैं। तो देखो दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, बस यहाँ पर मैंने एक गेटर और सेटर दो फंक्शन बनाए, ठीक है, उसी वैल्यू को क्या करने के लिए, मॉडिफाई और एक्सेस करने के लिए। अब इससे क्या होगा, जब आप इस तरह के फंक्शन बनाते हो तो कोई और डेवलपर अगर आप, आपके कोड पर काम कर रहा है तो वो अंडरस्टैंड करेगा कि यार, और ये ज़्यादा अप्रोप्रिएट मेथड भी है, राइट। हमें इसी तरह वेरिएबल को चेंज करना चाहिए। अब क्या है, यहाँ पर आप ना कोई कंडीशन लगा सकते हो, जैसे कि मैं सेट नेम में एक कंडीशन लगा सकता हूँ कि if name, if len of name is less than five और लेट्स से टू, ठीक है, तो मैं एक name should be greater than, name length should be greater than two, right, और उसके बाद सेट नेम करूँ, जो मैं यहाँ पर नहीं कर रहा था। एक्सेस वेरिएबल यहाँ कर ही नहीं सकता, यहाँ पर तो डायरेक्टली हम क्या कर रहे हैं, वैल्यू को सेट कर रहे हैं, ठीक है, ठीक है। यहाँ पर लाइन नंबर नाइन पे डायरेक्टली हम वैल्यू को सेट कर रहे हैं। तो इस तरह के फंक्शन बनाने का क्या फ़ायदा है कि आप यहाँ पर कुछ कंडीशंस, कुछ वैलिडेशंस लगा सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पर लगाई है। तो जैसे कि अगर मैं ई डॉट सेट नेम में ए के डालूँ, ठीक है, यहाँ पर टू भी कर दूँ, ठीक है, अब आप इसको रन करोगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, name length should be greater than two, एक वैल्यू एरर रेज हो जाएगी, राइट।
अब यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि गेटर और सेटर फंक्शन बनाने की क्या ज़रूरत है, है ना। अब इसी चीज़ को जो मैंने गेटर और सेटर फंक्शन बना के किया है, हम प्रॉपर्टीज़ बना के कैसे कर सकते हैं और उसके क्या फ़ायदे हैं, ठीक है। तो देखो वैलिडेशंस लगाने के लिए हम प्रॉपर्टीज़ की हेल्प से भी कर सकते हैं, जो हम डायरेक्टली एक्सेस कर रहे थे या मॉडिफाई कर रहे थे डायरेक्टली, उसको अवॉइड करके, ठीक है। अब जैसे प्रॉपर्टीज़ पे जाता हूँ मैं, क्लास मैंने एम्प्लॉय बनाई हुई है यहाँ पर, ठीक है, और मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, नेम सेट कर रहा हूँ, राइट, नेम सेट कर रहा हूँ, और मैं यहाँ पे सेल्फ डॉट अंडरस्कोर नेम, ये मैंने प्रॉपर्टीज़ बना दी, ठीक है। ये प्रॉपर्टीज़ डेकोरेटर है, इसको मैंने प्रॉपर्टीज़ बना दिया इस फंक्शन को, ठीक है। अब जब भी मैं एम्प्लॉय का ऑब्जेक्ट डॉट नेम करूँगा ना, तो वो क्या रिटर्न करेगा, ये वैल्यू रिटर्न मेरे को कर देगा, ठीक है। अब प्रॉपर्टीज़ में सेटर और गेटर दो प्रॉपर्टीज़ हैं जो कि हम यहाँ कर रहे थे, ठीक है। सेटर गेटर डिलीटर करके आता है, एट नेम डॉट सेटर अगर मेरे को करना हो तो यहाँ पर क्या कर सकते हैं, सेल्फ डॉट नेम। अब जैसे देखो मैं यहाँ पे वैलिडेशन कर रहा था, सेम चीज़ मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ कि बस मैं अपर वैल्यू कर रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पर। तो जब भी जैसे कि अगर मैं इस जेड ए की जैक डाल रहा हूँ इस कैपिटल लेटर में, तो ये ऑटोमेटिकली अपर लेटर में जाएगा और सेट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर ऐसे ही मैं एक और फंक्शन होता है डिलीटर करके, डेफिनेशन नेम, अच्छा नेमिंग कन्वेंशन बहुत ज़रूरी है, वो मैं बताता हूँ अभी, ठीक है, अभी मैं बताता हूँ। अब जैसे कि देखो ये जो property, देखो ये जो मेरा वेरिएबल है ना, जो मैं यहाँ सेट कर रहा हूँ, वो है क्या है, वो नेम करके फंक्शन है, नेम वेरिएबल है सॉरी। तो मैं यहाँ पे property भी बनाऊंगा किस नेम से, नेम सेम, ठीक है। और सेटर का जो फंक्शन होगा वो भी सेम होगा, और डिलीटर का जो फंक्शन होगा मतलब या गेटर का जो फंक्शन होगा वो भी सेम होगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एम्प्लॉय किया मैंने यहाँ पर, है ना, ऑब्जेक्ट बनाया, ई डॉट अंडरस्कोर नेम किया तो प्रिंट होकर आएगा, एक सेकेंड, हाँ, तो जैक प्रिंट होकर आएगा, ठीक है। ये जैक प्रिंट होकर क्यों आ रहा है, ये ऑटोमेटिकली देखो ऑटोमेटिकली वैल्यू डॉट अपर कर दे रहा है। अच्छा अभी आप बोलोगे कि भाई इनिट फंक्शन चलना चाहिए, ठीक है, लाइन नंबर टू पे इनिट फंक्शन चलना चाहिए। जब आप ये अभी इसको मैं कमेंट करके बताता हूँ आप लोगों को, लाइन नंबर एटीन जब मैंने किया, ठीक है, जैक किया, यहाँ पे जैक डाला, ठीक है, तो ये इनिट फंक्शन चलेगा, ऑब्वियस सी बात है इनिट फंक्शन चलेगा। तो यहाँ पर तो मैं अपर में कर नहीं रहा हूँ, है ना, ये फंक्शन तो यहाँ पर लिखा हुआ है मैंने, तो ये ऑटोमेटिकली जब मैं प्रिंट कर रहा हूँ इसको ई डॉट अंडरस्कोर नेम को, तो ये क्यों कैपिटल लेटर में लेके आ रहा है। तो देखो यहाँ पर ना एक एक डिफरेंस है जो कि मैं अभी बताऊंगा। देखो यहाँ पर जो वेरिएबल है ना डॉट नेम है, ठीक है, डॉट नेम, लेकिन जब आप यहाँ रिटर्न करते हो ना इस property को, इस property का जो नेम है ना सेल्फ डॉट अंडरस्कोर नेम करते हो, अगर आप यहाँ पर सेल्फ डॉट नेम करोगे ना तो ये रिकर्जन एरर आ जाएगी। क्यों? क्योंकि सेल्फ डॉट नेम एक फंक्शन है, तो ये डायरेक्टली यहीं घूमता रहेगा, समझ रहे हो, तो रिकर्जन एरर आ जाएगी, सेल्फ डॉट नेम यहाँ पर रिटर्न करेगा। अब ये जो जब जब आप सेटर फंक्शन में जाते हो ना, तो देखो ये सेम नेम की प्रॉपर्टीज बनाई है यहाँ पर, तो जब यहाँ पर सेट करेगा ना लाइन नंबर थ्री पर, ये फंक्शन चलेगा लाइन नंबर टेन पे, और यहाँ पर वैल्यू डॉट अपर करेगा सेल्फ डॉट अंडरस्कोर नेम की, और वो एक नया वेरिएबल बनाएगा वो कि प्राइवेट वेरिएबल होगा, ठीक है, इस केस में, ठीक है। तो सेल्फ डॉट अंडरस्कोर नेम एक प्राइवेट वेरिएबल बनाएगा वैल्यू डॉट अपर करके, ठीक है। और जब आप यहाँ पर प्रिंट करवाओगे ई डॉट अंडरस्कोर नेम, तो वो चलेगा ये वाला फंक्शन प्रिंट कराने के बाद, ठीक है, E dot underscore name print कराने के बाद, और ये रिटर्न कर देगा self dot underscore name, right. I hope कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, ठीक है। आप ई डॉट नेम करोगे यहाँ पर तो ये प्रिंट कर देगा सेल्फ डॉट अंडरस्कोर नेम, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पर ई डॉट नेम का वैल्यू एम आई करूँ, ठीक है, और फिर प्रिंट कराऊँ, तो ई डॉट नेम का वैल्यू जब मैंने एम आई किया तो वो यहीं इस वाले फंक्शन में जाएगा लाइन नंबर टेन वाले में, क्योंकि मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ, सेट कर रहा हूँ, ठीक है। तो फिर वो वैल्यू डॉट अपर करेगा तो यहाँ पर प्रिंट होके क्या आएगा, कैपिटल, ठीक है, ये कैपिटल एम आई प्रिंट होके आ रहा है। तो I hope आप लोगों को ये प्रॉपर्टीज़ कैसे बनाते हैं, सेट गेट सेटर, ये समझ आ गया होगा। अब इसके फ़ायदे क्या हैं, मतलब देखो ये काम जो है ना, ये वैलिडेशन लगाना, वो तो मैं यहाँ पे भी कर रहा था, गेटर सेटर में भी यहाँ पे भी लगा देता, नेम डॉट अपर कर देता। जैसे कि अगर मैं इसको हटा के सेम चीज़ कर सकता हूँ ना, ऑब्वियस सी बात है, नेम डॉट अपर कर दो, ठीक है, बस। तो यहाँ पर भी यही सेम चीज़ होती, लेकिन देखो यहाँ पे ना एक डिफरेंस है, यहाँ का डिफरेंस बताता हूँ अभी। देखो यहाँ पे जब E is equal to employee Rahul किया और ई डॉट गेट नेम किया ना, तो ये स्मॉल ही आया, ठीक है, लेकिन सेट नेम पे ये कैपिटल आया, ठीक है, क्योंकि सेट नेम पे तो ये चला, लेकिन जब इनिट फंक्शन में नहीं चला ये, क्यों क्यों नहीं चला, क्योंकि देखो यहाँ पे जो वेरिएबल अंडरस्कोर नेम है और हम इस नेम की property सेट नहीं कर रहे हैं सेट गेट में, ठीक है, बस ये डिफरेंस है। प्रॉपर्टीज में आपको ये डायरेक्ट यहाँ से भी एक्सेस कर सकते हो, ठीक है, मतलब यहाँ पे ही डायरेक्ट जो है अपर वैल्यू हो जाएगी जब आप इसको रन करोगे तो, लाइन नंबर 18 पे। I hope इसको समझ पा रहे हो आप। अब इसका फ़ायदा क्या है प्रॉपर्टीज़ बनाने का, तो देखो सबसे पहली चीज़ तो है रीडेबिलिटी, ठीक है, कोड क्लियरिटी मतलब कि जब कोई दूसरा डेवलपर आपके कोड पे काम कर रहा है, जब इस क्लास को वो देखेगा तो वो समझेगा ओके नेम जो है ना एक प्रॉपर्टीज़ है, ये जो सेल्फ डॉट नेम है, नेम एक प्रॉपर्टीज़ है और इसमें हमने वैलिडेशंस लगाया हुआ है, ठीक है। वो अंडरस्टैंड करेगा इस चीज़ को और वो कोई भी चेंज करेगा तो वो इन्हीं फंक्शंस में सेटर और डिलीटर इस तरह के फंक्शंस में चेंज करेगा, राइट। कोड क्लियरिटी हो गई। फ्लेक्सिबिलिटी, फ्लेक्सिबिलिटी कैसे, देखो सेम चीज़, मैं अगर डायरेक्टली एक्सेस वेरिएबल यहाँ पे करता, डायरेक्टली मॉडिफाई करता, मैं इसको चेंज ही नहीं कर पाता, वो डायरेक्टली आकाश ही यहाँ पर सेव हो जाता ई डॉट अंडरस्कोर नेम में। लेकिन मैं चाहता हूँ कि भाई उसको ना हम ऑटोमेटिकली वैलिडेट करें और उसको चेंज कर दें सेट करने से पहले। तो इस फंक्शंस में आप उस अपने लॉजिक को लगा सकते हो और सेट कर सकते हो यहाँ पे। अब इसका मैं एग्जांपल बताता हूँ, जैसे कि कोई डेटा ना एपीआई से आ रहा है, ठीक है, आपकी एक एपीआई है, उस एपीआई से डेटा आ रहा है और वो जो डेटा आ रहा है उसको आप ना डेटाबेस में सेव करना चाहते हो, ठीक है। आपके पास एक मॉडल है, मॉडल क्या है, ये एम्प्लॉय है, ठीक है। आप उस डेटा को उस मॉडल में डालते हो, ठीक है। तो वो मॉडल किस लिए हम बनाया है, मतलब मॉडल अगर हमने ये प्रॉपर्टीज़ वगैरह सेट कर रखी हैं तो आप जैसे ही इसका ऑब्जेक्ट बनाओगे ना मॉडल का विद द डेटा, जैसे मान लो कि ओआरएम पे काम कर रहे हो आप जेंगो में, तो उसमें हम जो डेटा कहीं से आ रहा है या आप भेज रहे हो किसी वेब पेज से, उसमें हम ओआरएम का ऑब्जेक्ट बनाते हैं ना, उसके बाद हम अपने डेटाबेस में सेव कराते हैं डेटा को ओआरएम के थ्रू, ऑब्जेक्ट के थ्रू। तो अब जब आप ऑब्जेक्ट बनाओगे ना तो ऑटोमेटिकली वैलिडेट होके ना वैल्यू ना अपर में चली जाएगी, या कोई भी लॉजिक और भी लॉजिक आप लगा सकते हो अपने हिसाब से, अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, तो ये ऑटोमेटिकली वैल्यू चेंज हो जाएगी नेम की और उसके बाद वो सेट हो जाएगा डेटाबेस में, ठीक है। तो ये क्या है, ये बैकवर्ड कंपेटेबिलिटी है, ठीक है ना, बैकवर्ड कंपेटेबिलिटी के लिए होता है। और आप सेटर और गेटर दोनों फंक्शंस को अवॉइड कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, अब आती है बात कोड क्लियरिटी, मैंने समझा दिया। इनकैप्सुलेशन, आप देखो ये वेरिएबल जो है ना टाइटली कपल्ड है इस क्लास के साथ, ठीक है, मॉडिफाई नहीं कर सक-, कर सकते। तो आई होप ये सारी प्रॉपर्टीज़ हम क्यों बनाते हैं, सेटर गेटर फंक्शंस, ठीक है, और ये सारी चीज़ समझ आ गई होगी। Property constructor, property is function भी है python में, ठीक है। आप ना मतलब अब वो फिर कभी, मतलब मैं तो इसी को ज़्यादा प्रेफर करता हूँ डिकोरेटर फंक्शंस को, प्रॉपर्टीज़ का। आप property फंक्शन की हेल्प से भी कर सकते हो, तो वो I hope मेरे को भी देखना पड़ेगा वो कैसे करते हैं, लेकिन वो, आ, मतलब प्रॉपर्टीज़ के अंदर, फंक्शंस के अंदर वो सारे नेम डाल देते हैं अपने सेटर गेटर के, और उस हिसाब से वो वैल्यू निकालता रहता है। बट मैं इसी को प्रेफर करता हूँ, आप लोग भी ये property डिकोरेटर को प्रेफर करना। तो इसी के साथ डिस्कशन को एंड करते हैं। अब हाँ, ये एक और क्लास बनाई थी मैंने, है ना, पॉइंट करके। अब दोनों, इन दोनों में यही डिफरेंस था कि यहाँ पर देखो ये वेरिएबल था, आप ना यहाँ पे अंडरस्कोर नेम कर रहे थे। आ, इन दोनों को देख लेना एक बार, स्क्रीनशॉट ले लेना। मैं यहाँ पे देखो इस सेटर फंक्शन का स्क्रीनशॉट ले लेना और इसका यहाँ पे देख लेना क्या डिफरेंस। डिफरेंस ये है कि यहाँ पर जब हम देखो यहाँ पर सेल्फ डॉट नेम है और यहाँ पर हम self dot underscore name set कर रहे हैं, ये डिफरेंस है। और ऐसा करने से क्या होगा कि जैसे ही आप ना इसका ऑब्जेक्ट बनाओगे एम्प्लॉय का, तभी वो यहाँ पे चल जाएगा, क्योंकि ये क्या है ना, ये सेम नेम है। ये जो फंक्शन का नेम है यहाँ पर, जो डिकोरेटर का नेम है, वो ही वेरिएबल का नेम है। तो ये इसकी वजह से क्या होगा, ऑटोमेटिकली ऑब्जेक्ट बनाती वैल्यू अपर में चली जाएगी। तो आई होप अब समझ में आया होगा आप लोगों को सारी चीज़ें। Okay, bye bye.